महिस लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइंज लड़की को पिलाया बीयर में नशीला जवाह उसके बाद जबरदस्ती उस लड़की के साथ सेक्स के दोरान उसकी असनी फोटो और वीडियो निकाल कर उस लड़की को ब्लेक वेल करता रहा कलवा पुलिस ने इस पूरे मामले में दिवा की रहने वाले आरोपी गनेश और जीतू असोप सुर्वसे को गिरफतार किया है दरसल आपको बताए देख कि कलवा की रहने वाली एक लड़की ने कलवा पुलिस इस्टेशन में शिकायत दर्श कराई थी कि उसके साथ एक कमपनी में काम करने वाला उसका साथी गनेश उसकी दोस्ती हो गई थी मगर एक दिन गनेश ने उसे अपने घर बुलाया और बोल्टरिंग में नशीला दवा मिला कर उसे पिला दी और जबदस्ती उसके साथ सेक्स किया और सेक्स के दौरान असलील फोटू वीडियो भी बना लिया और फोटू वीडियो के आधार पर उसे लगातार ब्लेक मेल करता रहा और फोटू वीडियो वाइरल करने की धंकी भी देता रहा मगर फिर लड़की की कुछ दिन बाद इंगेजमेंट हो गई और जिस लड़की के साथ लड़की की इंगेजमेंट होई थी उस लड़के को भी इस आरूपी ने फोन पर इस असलील वीडियो और फोटू के बारे में जानकारी दे दी जिसके बाद इस लड़की ने कलवा पूलिस इस्टेशन पहुंची और वहाँ पर शिकायत दर्ज कराया पूलिस ने इस पूरे मामले में विभिन धाराओं में आरूपी के खिलाफ मामला दर्ज किया और आरूपी को गोवा से गिरफतार कर लिया है कलवा पूलिस टेशन में विभि ट्रेस कॉन्फरेंस के दौरान एसीपी बैंकेट आंध्ले ने इस पूरे मामले में क्या जाधा जानकारी दी है आपको सुना 22-21-19-19-10-3-2022 तक कलवा पूलिस टेशन में एक कलवा पूलिस टेशन के एरिया में एक लेडी रहती है उसका चरह में कमपनी में काम पर दिती वहां पर एक बच्चे से जिसका नाम है गनेश जित्व आशुक सुरोश है इसकी और उसकी पहिचान हो गई फिर उसको गई बूलाया उसने बूला पूली स्टेशन में आके फिर्याद दी तो पूली स्टेशन में अपने पूली स्टेशन में पूली स्टेशन में आपके फिर्याद दी तन्तर द्याद दिनियम 66 और 66 यह फार रेश्टर हो गई आपके शिनियन प्याइब आवाद साब और क्राइन प्याए आजगावकर साब और डीबी के प्याशाय बगदाने और उनका डीबी का स्टाप इन्हों ने यह मोबाइल हमे इसका को बैक्राउंड है और यही महिला को ब्लैक मेल उसने किया है